एक बार की बात है, एक बेटा अपने पापा से कहता है, पापा मेरे लाइफ की वैल्यू क्या है, क्या वैल्यू है मेरे लाइफ की? वो दोनों एक नदी के पास खड़े होते हैं। पापा उसको ना ऐसा एक अच्छा सुंदर सा स्टोन लेकर हाथ में पकड़ाते हैं और बोलते हैं, देख इस स्टोन को बेटा तू लेके जा, मार्केट में लेके जा, और वहाँ जाने के बाद बस तू कुछ मत करना, बस तू वहाँ जा। अगर कोई तेरे से आके इस स्टोन की वैल्यू मांगेगा तो तू कुछ मत बोलना, बस तू ना ऐसे दो उंगली उठा देना और कुछ मत बोलना। अगर तुझे तेरी लाइफ की वैल्यू जानना है तू जा। तो बेटा <laughs> समझ में नहीं आता क्या करना है, दौड़ता हुआ जाता है मार्केट, छोटा सा लड़का, और खड़ा हो जाता है ऐसा स्टोन लेकर के हाथ में। तो एक मैडम उसके पास आती हैं और बोलती है, अरे क्या है ये स्टोन, ये तो बहुत सुंदर सा स्टोन है, कितने का ये स्टोन? तो एज प्रॉमिस बेटा बोलता है, बस कुछ नहीं बोलता, बस ऐसे करता है। तो आंटी बोलती है कि ओके बीस रुपए मैं ले लूँगी। तो बेटा शौक हो जाता है और वो भागता अपने पापा के पास आता है, बोलता है पापा एक रैंडम सा जो स्टोन था आपने मुझे दिया था, एक आंटी मार्केट में कहती बीस रुपए देगी इसका। उसके डैड कहते ठीक है बेटा, अब एक काम कर, अब तू इसी स्टोन को लेके म्यूजियम चला जा और वहाँ भी जाएगा ना तो कुछ मत करना, कुछ मत बोलना, अगर कोई तुझसे आके रेट पूछते तो बस दो उंगली उठा देना। बच्चा एक्साइटेड होता है, दौड़ता हो जाता है म्यूजियम में और खड़ा रहता है। आधे घंटे बाद एक जेंटलमैन उसके पास आते हैं, बोलते ओ वेरी नाइस स्टोन, कितने का है ये? तो लड़का करता है सिर्फ ऐसे। तो जेंटलमैन कहते हैं ओ दो हजार रुपए का है, ठीक है मैं ले लूँगा। ये सुन के वो शॉक्ड हो जाता है, वो दौड़ता हुआ वापस अपने पापा के पास आता है, बोलता है पापा पापा वहाँ पे एक जेंटलमैन थे, वो मुझे दो हजार रुपए दे रहे थे स्टोन का जो आपने अभी इस नदी से उठाया। तो वेरी गुड बेटा, अब एक काम कर, आखिरी लास्ट जगह तुझे जाना है तो एक प्रेशियस स्टोन शॉप पे जा और वहाँ जाके कुछ मत बोलना, बस वहाँ जाके तू खड़े हो जाना और सेम बात रिपीट करे तो बस। तो, तो वो एक्सट्रीम एक्साइटमेंट में जाता है और प्रेशियस स्टोन, स्टोन शॉप में खड़ा हो जाता है। बहुत सारे कस्टमर्स होते हैं, उस शॉप का ओनर उसको देखता खड़ा हो जाता है एक्साइटमेंट, बोलता है, अरे ये कौन सा स्टोन है, ये क्या है, ये कितने का है? तो वो सिर्फ ऐसे करता है। स्टोन शॉप का ओनर बोलता है, वो एक पर्सन काफी ओल्ड मैन होता है, बोलता है दो लाख रुपए मैं रेडी हूँ देने के लिए, मुझे दे दो। The boy can not believe it. वो दौड़ता हुआ स्टोन को लेकर अपने पापा के पास आता है, बोलता है पापा पापा वहाँ पे एक इंसान मुझे दो लाख रुपए दे रहा है स्टोन के। तो उसके पापा कहते हैं बेटा this is the value of life and my dear friends this is the value of life. अगर आप अपने आप को प्लेस कहाँ करते हो वैसी वैल्यू आपको मिलती है। यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप दो रुपए का पत्थर बनना चाहते हो या दो लाख का पत्थर बनना चाहते हो, ये सब कुछ हमारे हाथ में होता है। So always place yourself at the right place.
अब अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली शेयर करें अपने सारे फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, एंड लाइक भी करें video if you like the story. Thank you.